सब भाइयों बहनों को राम राम। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप लोग vinyl flooring sheet अपने घर में, अपने ऑफिस में, अपने शोरूम में, शॉप में इंस्टॉल कर सकते हैं। ब्रीफली मैं आप लोगों को बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप लोग ये चीज़ कर सकते हैं। तीन या चार स्टेप्स में हम सारी चीज़ें समझ लेंगे। अगर आपका फिर भी कोई डाउट या क्वेरी रह जाता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स खुला है, आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर गिवन है 9310428988, तो आप हमसे कॉल भी कर सक करके अपने डाउट्स एंड क्वेरीज पूछ सकते हैं। ऑल्सो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। तो ये आप देख, आप लोगों ने देखा कि कैसे हम लोगों ने शीट को कट कर दिया। ये जहाँ पर लग रही है vinyl flooring, एक घर में लग रही है, लॉबी एरिया है। ये देख सकते हैं आप, हमने दो भागों में शीट को डिवाइड कर दिया है, कट कर दिया है, क्योंकि जो ये लॉबी की चौड़ाई है ना, ये अप्रॉक्सीमेटली 11 फुट है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं हमने एक पीस जो है यहाँ पे ये लगा दिया है। अब दूसरी लेंथ लगाने जा रहे हैं, तो लेंथ जो थी वो ऑलमोस्ट डेढ़ फुट ज़्यादा थी, तो हमने डेढ़ फुट को पहले कट कर लिया। शीट की जो चौड़ाई थी वो साढ़े छः फुट थी, ठीक है, और तो हमने उसको डेढ़ फुट कट कर लिया, तो ऑलमोस्ट पाँच फुट बटा है। तो पाँच और साढ़े छः ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह होते हैं, क्योंकि हमें कटिंग के लिए भी थोड़ी स्पेस चाहिए होती है। कट करने के बाद ये आप देख सकते हैं हमने बैक साइड पे इसकी एस आर लगाना चालू कर दिया है। ये आप देख सकते हैं मार्बल डिज़ाइन है। तो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी, उनकी नीड थी कि भैया हमें लाइट कलर ही चाहिए। ऑल्सो हमने अंदर रूम्स में भी vinyl flooring लगाई थी, ऑलमोस्ट चार रूम्स थे अंदर, तो ये जो टोटल एरिया था वो more than thirteen hundred square feet था, साढ़े तेरह सौ स्क्वायर फीट के आसपास है टोटल एरिया। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, इसे कहते हैं स्कर्टिंग। तो ये मार्बल था, बिफोर आफ्टर आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने इसको पूरा कवर कर दिया vinyl flooring sheet से। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे पहले पूरा एसआर लगाया। एसआर बेसिकली होता है सिंथेटिक रबड़, एक एडेसिव होता है जिसकी मदद से हम शीट को फ्लोर पर चिपकाते हैं, एग्जिस्टिंग फ्लोर पर। जो आपका फ्लोर है वो स्मूथ होना चाहिए, इवन होना चाहिए, कहीं से भी डैम्पनेस नहीं होनी चाहिए। ये आप देख सकते हैं पुराने घरों में, जैसे आप सबको पता ही है कि चिप्स के फ्लोर लगते थे, इसे मोसियाक फ्लोरिंग भी कहते हैं, चिप्स वाला फ्लोर भी कहते हैं। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं। अब हमने इसके ऊपर शीट को बिछा दिया। आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि हमने दो लेयर लगाई थी, एक शीट के ऊपर लगाई थी यानी एक नीचे फ्लोर पर लगाई थी। ये आप देख सकते हैं स्कर्टिंग भी लग रही है। ठीक है, ब्रीफली बता रहा हूँ मैं कि कैसे आप लोग इसको ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। एक दिन में आप मान सकते हैं कि हज़ार स्क्वायर फीट तक एरिया जो है वो इजीली कवर हो जाता है। सपोज़ हम कहीं साइट पर जाते हैं और हम ग्यारह बजे काम चालू करते हैं, तो सात आठ बजे तक Easily thousand square feet cover हो जाता है अगर दो लोग काम कर रहे हैं। जैसा कि आप लोगों ने ये देखा कि आ, दो इंस्टॉलर्स गए हुए हैं, एक जो है वो शीट पर फेविकॉल लगाते हैं, फेविकॉल का ब्रांड का एडहेसिव यूज़ करते हैं, तो एक जो है वो शीट पर फेविकॉल लगाते हैं, एक फ्लोर पर लगाते हैं, देन उसकी पेस्टिंग हो जाती है, उसकी प्रेसिंग हो जाती है। ये आप देख सकते हैं बीच में जॉइंट आ रखा है। बहुत लोगों का डाउट रहता है कि भैया जॉइंट तो है, आएगा वो दिखेगा तो नहीं या खुल तो नहीं जाएगा। तो हम मेक श्योर करते हैं कि स्पेशली जॉइंट जहाँ पे आना होता है वहाँ पर हम प्रॉपरली प्रेस करें, प्रॉपरली एडेसिव लगाएं। तो ये देख सकते हैं आप कटिंग हो रही है जॉइंट से। आ, कट होने के बाद एक तो यहाँ पे ऊपर से पीस निकल रहा है जो आप देख रहे हैं, उसके बाद एक नीचे से भी पीस निकलता है क्योंकि बीच में ओवरलैप होता है एरिया। एंड देन दोनों पीस निकालने के बाद वो ऑटोमेटिकली जुड़ जाते हैं। तो जुड़ जाते हैं तो उसको हम प्रेस कर कर ऐसा लगता है कि यहाँ पर एक ही शीट बिछी हुई है, बीच में जॉइंट जो है वो बिल्कुल भी पता नहीं लगता। ये आप देख सकते हैं ऊपर से पीस निकला और सिमिलरली ये नीचे से पीस निकला। अब ये दो जो दोनों जो पीस हैं वो ऑटोमेटिकली जुड़ गए हैं, ठीक है। तो इसको अब बस मैच करना है, प्रेस करना है तरीके से। ऑल्सो मैं रेकमेंड करूँगा कि अगर पॉसिबल हो तो थोड़ा डार्क कलर लगाइए, अरे ठीक है, ये कोई भी नहीं बताएगा आपको, बट लाइट कलर जो होता है उसमें थोड़े से जॉइंट्स जो हैं वो ज़्यादा विजिबल होते हैं। डार्क कलर में जॉइंट्स जो है वो बिल्कुल भी विजिबल नहीं होते। बाकी इंस्टॉलेशन के ऊपर भी डिपेंड करता है, फ्लोर के ऊपर भी डिपेंड करता है, बहुत सारी चीज़ें पर डिपेंड करता है कि फ्लोरिंग की इंस्टॉलेशन है वो कितनी स्मूथली होगी, कितनी अच्छे से होगी, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है जॉइंट विजिबल है, बट इसको जैसे जैसे हम प्रेस कर रहे हैं ये आप देख सकते हैं पीछे बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा कि कहाँ पर जॉइंट था, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो मेक श्योर करें कि आप वीडियो को लाइक करें, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि आपको हमारा काम कैसा पसंद आया, कैसा लगा, अच्छा लगा तो नीचे कमेंट करके बताइए, कोई कमी लगी तो वो भी नीचे अपना फीडबैक देख सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको ऐसे ही अपडेट्स मिलती रहे। नेक्स्ट वीडियो में भी हम शीट का इंस्टॉलेशन दिखाएंगे, ठीक है। So thanks for watching, thanks for supporting.